तो Flipkart और अमेजोन इनकी सेल कल से लाइव हो जाएगी प्लस मेंबर और प्राइम मेंबर्स के लिए, बाकियों के लिए परसों से है। अब मोबाइल फोन्स के ऊपर जो डिस्काउंट आ रहा है उसको लेकर काफी ज्यादा बज क्रिएट किया जा रहा है। बीस हजार का फोन आपको मिलेगा सिर्फ दस हजार रुपए में। iPhone 13 आप खरीद सकते हो चालीस हजार से नीचे और iPhone 14 आप खरीद सकते हो पचास हजार से नीचे। देखो ये सुनने में तो काफी अच्छा लग रहा है, पर रियलिटी ये है कि यहाँ पर काफी सारे if and but है। पूरे साल तो आप उन फोन को किसी और प्राइस पॉइंट पर बेचते हैं और जैसे ही सेल और ऑफर आ जाते हैं आप सीधे उनको एमआरपी से कंपेयर करना शुरू कर देते हैं ताकि प्राइस आपको देखने में थोड़ा ज्यादा लगे। फिर ऊपर से यहाँ पर बैंक ऑफर डालते हैं। चलो यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन अब इन्होंने डाला है एक्सचेंज बोनस, जो सुनने में बिल्कुल नया नहीं है, पहले भी ये लोग करते थे, लेकिन अब इन्होंने इसको प्राइस पॉइंट के अंदर इंक्लूड कर दिया है। और अमेजोन और Flipkart दोनों ये चीज कर रहे हैं, कोई स्पेशली मैं Flipkart की बात नहीं कर रहा। अब क्या होगा कि ये कंडीशनल ऑफर हो गया, मतलब दिखेगा बट आपको मिलेगा नहीं, और ये चीज श्योर है कि हर किसी को नहीं मिलेगा। और एक्सचेंज करते टाइम आपको किन किन बातों का ध्यान में रखना है ताकि आपका टाइम और पैसा दोनों वेस्ट ना हो। अगर आपने कुछ भी मिस किया तो हो सकता है ये चीज आपको बाद में रियलाइज होगी, तब तक ऑफर जा चुका होगा।
और चूना लगा दिया।
तो बातें काफी सारी हो गई, सीधे मेन पॉइंट पर आते हैं और वो है यहाँ पर एक्सचेंज पॉलिसी। इसमें कोई डाउट नहीं है कि Flipkart की एक्सचेंज पॉलिसी पहले भी घटिया थी और आज भी घटिया है। इस बार इन्होंने थोड़ा सा इसको गिमिक टाइप का कर दिया है, लाइक यहाँ पर इस बार इन्होंने इसको प्राइस के अंदर इंक्लूड कर दिया है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसके अंदर फंसकर अपना फोन एक्सचेंज के अंदर डालें, और वहीं से होता है इनका स्कैम शुरू। वैसे इसको स्कैम तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ इनडायरेक्टली आपके साथ ऐसा ही कुछ होने वाला है, जिसके बाद में आप Flipkart को सिर्फ यही बोलोगे
ये सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।
एक्सचेंज बोनस के नाम पर ये जो ऑफर है ना, ये कंडीशनल ऑफर है जो हर किसी को मिलेगा, ये जरूरी नहीं है क्योंकि हर कोई फोन एक्सचेंज तो नहीं करेगा। देखो इस चीज़ को मैं गलत नहीं मानता कि अगर आपको एक्सचेंज के ऊपर ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है तो हर कोई चाहेगा कि उसका फ़ोन पुराना जो है वो ज़्यादा वैल्यू के अंदर निकल जाए और एक अच्छा फ़ोन वो परचेज करे। अभी के केस में एक एग्जाम्पल देके समझाता हूँ, जैसे कि आप आईफोन 12 लेने वाले हो, अब अगर वहाँ पर अपना पुराना फ़ोन आप एक्सचेंज करते हो तो आपको यहाँ पर तीन हज़ार रुपये का एडिशनल बोनस मिलेगा। मतलब आपका जो करंट फोन है उसकी जो एक्सचेंज वैल्यू है उसमें तीन हज़ार रुपये का एडिशनल बोनस आपको मिलेगा। और ये सोचकर आप अपना फोन एक्सचेंज कर लोगे, लेकिन जब डिलीवरी एजेंट आपके घर आएगा आपका पुराना फोन लेने और नया फोन देने, और तब जाके आपको पता चलता है कि आपका फोन तो एक्सचेंज ही नहीं होगा, और एक्सचेंज होगा तो आपको वो वैल्यू नहीं मिलेगी जो पहले ऑनलाइन शो हो रहा था, और दिमाग खराब। ये चीज मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ में बोल रहा हूँ, साथ ही साथ नाइन्टी परसेंट लोगों के साथ में ऐसा ही होता है। आपके फोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी ये आपके फोन के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम निकाल देते हैं, और सिर्फ दस परसेंट ऐसे लोग होंगे जिनका फोन इजीली एक्सचेंज हो जाता है। बेसिकली जब आप एक्सचेंज करते हो अपना मॉडल नंबर या आईएमआई नंबर डाल के, तो वहां पर आपसे कुछ ऑप्शंस पूछे जाते हैं कि आपके फोन में कोई दिक्कत है या फिर नहीं है, वर्किंग कंडीशन में, या फिर उसमें कोई स्क्रैचेज वगैरह है, या फिर बॉडी वगैरह पे हल्का सा डेंट वगैरह है, या फिर आपका स्क्रीन वगैरह काम नहीं कर रहा है, या फिर डैमेज है। तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती है। लेकिन जब फोन आपको डिलीवर होता है उस टाइम पर डिलीवरी बॉय आकर उस फोन के अंदर कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह डाल के उस फोन को जो है डायग्नोज करता है, और वहां पर अगर उसको कोई कमी नजर आती है तो उसके अकॉर्डिंग वो आपके फोन का प्राइस कम करता रहता है। मान लो आपके फोन में पहले से छोटा सा स्क्रैच था या फिर हल्का सा डेंट था या फिर आपका कहीं से कलर फेड हो गया, पर यह बताना मुश्किल है कि वो जो माइनर है उसको ये किस लेवल तक काउंट करते हैं, मतलब इतना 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 क्या काउंट ये करते हैं, ऐसा वेबसाइट पर कहीं भी मेंशन नहीं है। वहां तो सिर्फ माइनर लिखा हुआ है, और जब Flipkart डिलीवरी एजेंट उसको चेक करता है तो उस माइनर से स्क्रैच के आपके हज़ार से दो हज़ार रुपये कम कर देता है। डिस्प्ले अच्छे से काम करा है लेकिन उसके ऊपर हल्का सा भी माइनर सा स्क्रैच है तो फिर वहां पर आपके हज़ार से पंद्रह सौ रुपये और कम कर देगा। इसके अलावा बॉक्स और चार्जर कौन संभाल के रखता है, अगर आपने वो चार्जर या बॉक्स नहीं दिया तो फिर आपके हज़ार से पाँच सौ रुपये और कम हो गए। और ऐसे करते करते ये आपके फ़ोन की वैल्यू इतनी कम कर देते हैं कि आपको उस फोन को देने का इच्छा ही खत्म हो जाएगा। अब ऐसे के अंदर क्या होगा कि जो डिफरेंस अमाउंट है वो आपको वहाँ पर कैश देना पड़ेगा और जैसे ही आप वो देते हो आपका सीधा कट गया। क्योंकि प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसे कस्टमर बहुत ही कम होते हैं जो उस टाइम पर डील को कैंसिल कर देते हैं, वो कैश वगैरह देके जो है डील ले ही लेते हैं। क्योंकि मेंटेलिटी इस तरह की हो जाती है कि आज फ़ोन एक्सचेंज हो जाएगा, नया फ़ोन मिल जाएगा, पुराने फ़ोन को बिल्कुल फॉर्मेट रख के बिल्कुल रेडी रखते हैं, लेकिन पता चलता है कि फ़ोन एक्सचेंज नहीं हो रहा है। तो इस तरह की मेंटेलिटी की वजह से भी काफ़ी बार जो है उनको पेमेंट करना पड़ता है। अब देखो माइनर स्क्रैचेस हो गए, कलर फैड हो गया, ये चीज़ तो फिर भी देखी जा सकती है, लेकिन आप फ़ोन का बैंड कैसे चेक करोगे? अभी रिसेंटली इन्होंने क्या किया,
रिजेक्ट कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि ये फोन जो है वो बैंड है।
अब ये जानबूझकर आपके फ़ोन में ना बैंड बताएंगे कि इस फ़ोन में तो बैंड आया हुआ है, ये फ़ोन आपका एक्सचेंज नहीं होगा। ऐसे बहुत से एग्जांपल आपको देखने को मिल जाएंगे। इवन मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैं Realme X2 जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंडीशन में था, उस फ़ोन का जो एक्सचेंज वैल्यू है वो सीधा आधा कर दिया था, जिसकी वजह से मुझे वो फ़ोन एक्सचेंज के लिए कैंसिल करना पड़ा। तो ये लोग ऐसा करते ही हैं, जिसके पीछे मेन रीज़न ये ये बताते हैं कि अगर ये फ़ोन एक्सचेंज करके ले भी जाते हैं तो इनके जो ऊपर टीएल वगैरह होते हैं वो जब उस फ़ोन को चेक करेंगे और उस फ़ोन में अगर कोई दिक्कत आती है तो जो पैसा है वो इनकी सैलरी से काटा जाएगा। लेकिन ये आधा सच है। इसके अलावा एक सच ये भी है कि अगर आपके ये एक्सचेंज को रिजेक्ट करके आपको फिर भी फ़ोन डिलीवर कर देते हैं कैश वगैरह लेके, तो फिर इनको जो कमीशन है वो भी ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अमेजोन और Flipkart का जो एक्सचेंज बोनस वाला ऑफर चल रहा है ना, बेसिकली एक तरह का गिमिक है जिसमें आपको नहीं फंसना है। अब आप पूछेंगे कि इसमें सॉल्यूशन क्या है, तो सबसे पहला सॉल्यूशन तो ये है कि अगर आपके फ़ोन में कोई भी दिक्कत नहीं है, मतलब सीरियसली कोई भी दिक्कत नहीं है, एकदम फ्लॉलेस है, चार्जर बॉक्स सब कुछ अवेलेबल है, तो ही आप एक्सचेंज करें। एक्सचेंज बोनस को लेने के बाद आपको फ़ोन सस्ता पड़ जाएगा। अगर ये बनाकर आप जो है एक्सचेंज करने वाले हो और आपको ये चीज़ पता है कि आपके फ़ोन में दिक्कत है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा भाई एक्सचेंज मत करना। शुरुआत के अंदर जिस डिस्काउंट की वजह से आपने एक्सचेंज किया था वो आगे चलकर पूरा बराबर हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि फालतू का सरदर्द भी होता है और आपका टाइम भी खराब होता है। अब एक सोल्यूशन जो कि अनऑफिशियल है बट आप ट्राई कर सकते हो अगर आप चाहो तो, लाइक आप जो डिलीवरी बॉय होता है उसको कुछ खर्चा पानी दे सकते हो। ट्रस्ट में ये चीज़ काम करती है, लेकिन हाँ ये तभी देना जब आपके फ़ोन में कोई दिक्कत नहीं हो। इसके अलावा कुछ ब्रांड जैसे कि सैमसंग, वीवो, पोको और एमआई, ऐसे कुछ ब्रांड हैं जिनके सेम फोन आपको दोनों प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलते हैं। तो अगर आप एक्सचेंज के ऊपर ही फोन लेने वाले हो और आप जो डील देख रहे हो वो आपको Flipkart की जगह अमेजोन पर भी मिल रही है, तो कोशिश करना आप वहां से एक्सचेंज करो, क्योंकि इनका जो एक्सचेंज पॉलिसी है वो Flipkart से काफ़ी बेटर है। तो डिस्काउंट प्राइस को लेकर और एक्सचेंज बोनस को लेकर इस तरह का कुछ पंगा आपको इस बार अमेजोन और Flipkart दोनों पर देखने को मिलेगा। वीडियो बनाने का मोटो सिर्फ इतना था कि इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है उसको आप लोगों के साथ मैं अवेयर करवा सकूं, ताकि अगर आप फोन ले रहे हो तो आपको इस चीज़ का पता हो और आपके साथ इस तरह का कुछ ना हो। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और अगर आपका अभी भी कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।